नमस्कार दोस्तों, आज जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि नए साल की शुरुआत है, नए वर्ष की शुरुआत है, नई सुबह की शुरुआत है। खोरठा में जिसको हम Nav Bihan भी बोल सकते हैं, तो ये Nav Bihan की शुरुआत है और आज नए वर्ष में, नई सुबह में, नई उम्मीदों, नई आशाओं के साथ हमारे साथ मौजूद हैं गिरिडीह के विधायक श्री Sudivya Kumar Sonu जी। सोनू जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद। आपके माध्यम से आपके दर्शकों का भी बहुत अभिनंदन, स्वागत।
सोनू जी का एक परिचय जो जो मैंने भी आपको दिया कि ये गिरिडीह के विधायक हैं। गिरिडीह के विधायक होने के साथ साथ जैसा कि अब सबों को ज्ञात है कि ये Jharkhand की राजनीति के एक सशक्त हस्ताक्षर भी हैं। Jharkhand सरकार के संकट मोचक के रूप में आज के दौर में उभर कर आए हैं। कोई भी मुद्दा हो, कोई भी बड़ा सा विवाद हो या कोई भी ऐसी बात हो जो सदन के पटल पर रखना हो या फिर पब्लिक के बीच में रखना हो, तो हम यहाँ सामने अ, सरकार के संकट मोचक के तौर पर, सरकार की बात रखने के तौर पर, लोगों से एक सीधा संवाद करने के तौर पर हम अपने विधायक Sudivya Kumar Sonu जी को पाते हैं। तो उसी हैसियत से आज हम न सिर्फ गिरिडीह बल्कि Jharkhand के परिप्रेक्ष्य में भी आपसे कुछ बातें करेंगे। सर, सबसे पहले कल के ही एक पोस्ट से शुरुआत करते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में जो अभी आने वाले समय में एक नए नई सुबह, नए बिहान की शुरुआत करने की जो बात हुई है, तो क्या होगी ये नई सुबह, कुछ हमारे दर्शकों को आप बता पाएँ तो।
देखिए, शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए माननीय मुख्यमंत्री भी बहुत सचेष्ट हैं। पिछले वर्ष में या जो गत वर्ष अभी जो गुजर जा रहा है, इसमें मॉडल स्कूल ऑफ एक्सलेंस 80 स्कूलों का राज्य भर में चयन किया गया। मैं बड़ा खुशकिस्मत हूँ कि मेरे विधानसभा के दो स्कूलों का चयन हुआ इसमें, गिरिडीह में पचम्बा हाई स्कूल का और सर जेसी बोस बालिका विद्यालय का। इन मॉडल स्कूल ऑफ एक्सलेंस में हेमंत बाबू की या सरकार की अवधारणा यह थी कि ये जो अभी तक पब्लिक स्कूल और सरकारी स्कूलों का एक कंसेप्ट था और इसके बीच में एक विभाजनकारी रेखा थी, उस रेखा को समाप्त करने की ज़रूरत थी। सरकारी स्कूल सीबीएसई पैटर्न पर नहीं चलते थे, वो Jharkhand माध्यमिक बोर्ड से संचालित होते थे और निश्चित रूप से सरकारी स्कूलों पर एक स्टिग्मा था कि अगर सीबीएसई की बात करें तो फिर वहाँ पब्लिक स्कूल ही ऑप्शन होते थे Jharkhand के बच्चों के लिए। सरकार ने इस दूरी को पाटने के लिए, इस विसंगति को समाप्त करने के लिए 80 स्कूलों को model of school of model excellence के तौर पर चयनित किया और साथ में उनमें आधारभूत संरचनाओं का निर्माण करके सीबीएसई के पैटर्न की जिन आधारभूत संरचनाओं की ज़रूरत थी उसके आलोक में उसको पूरा किया गया। और मुझको आपको ये बताते हुए बड़ी खुशी है कि उन 80 स्कूलों में से अधिसंख्य स्कूलों को सीबीएसई की मान्यता मिल चुकी है।
तो अब सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे भी सीबीएसई पैटर्न से पढ़ सकेंगे और सरकार ने एक लंबी छलांग लगाई है कि सरकारी स्कूलों में भी स्तरीय शिक्षा का साधन ग्रामीण, कमज़ोर गरीब बच्चों को भी मिल सके जो पब्लिक स्कूल या कॉन्वेंट स्कूल की फ़ीस नहीं, भारी भरकम फ़ीस नहीं भर पाते हैं। तो ये एक बेहतरीन पहल है और मैं बड़ा खुशकिस्मत हूँ कि माननीय मुख्यमंत्री जी का स्नेह मुझको प्राप्त होता रहता है। गिरिडीह में सर जेसी बोस के नाम पर एक यूनिवर्सिटी की स्थापना की उन्होंने सैद्धांतिक सहमति दी है और मैं आपके सामने पहली बार इसको रिवील कर रहा हूँ कि यदि सब कुछ ठीक ठाक रहा तो सर जेसी बोस यूनिवर्सिटी पहला तकनीकी विश्वविद्यालय बनने जा रहा है Jharkhand का।
इसके लिए मैं आपको बधाई भी देता हूँ। तकनीकी विश्वविद्यालय सर जेसी बोस के साथ इमोशनल एक कनेक्ट भी हमारे गिरिडीह के लोगों का है।
गिरिडीह की धरती सर जेसी बोस के नाम से जानी जाती है। गिरिडीह के लोग उनको अपना आइकॉन मानते हैं। उनकी धरोहर यहाँ है। उनके नाम पर बन रहे विश्वविद्यालय को तकनीकी विश्वविद्यालय बनाने का जो प्रयास चल रहा है ये निश्चित रूप से सराहनीय है। और चूँकि सर जेसी बोस का नाम तकनीक की दुनिया में इतना बड़ा है कि उनके नाम पर अगर तकनीक, ये तकनीक विश्वविद्यालय बनाने की बात चल रही है तो मुझको लगता है वो नाम उसको सार्थक करेगा और गिरिडीह के बच्चों को भी आने वाले दिनों में एक स्तरीय शिक्षा मिलेगी। इसलिए माननीय मुख्यमंत्री ने शिक्षा के क्षेत्र में 2023 को Nav Bihan का वर्ष अगर कहा है तो कहीं से इसमें अतिशयोक्ति नहीं है।
इसमें एक सवाल हमारा आपसे आता है, इंफ्रास्ट्रक्चर सुधारने की आपने बात कही, तो आपकी जब सरकार आई तो लोगों को लगा, यहाँ के स्थानीय लोगों को लगा, जैसा आप लोग दावा भी करते हैं कि ये उनकी सरकार है, स्थानीय लोगों की सरकार है। अंतर क्या होगा शिक्षा नीति में? इंफ्रास्ट्रक्चर में बदलाव की बात अगर करें तो आ, बिल्डिंग्स बनाना या उनमें सुधार लाना, तो ये सब लोग कहते हैं, लोगों को लगता है कि ये ठेकेदारी प्रथा वाले जितने काम हैं वो काफ़ी तेज़ी से होते हैं, लेकिन यहाँ के लोगों को लेकर जो शिक्षा नीति बननी चाहिए इस दिशा में क्या काम हो रहे हैं?
देखिए, बुनियादी चीज़ें दो हैं। एक तो आधारभूत संरचनाएं, सीबीएसई के पैटर्न में जिन आधारभूत संरचनाओं के बगैर उस स्कूल को सीबीएसई की मान्यता नहीं मिल पाती है, पहले तो इसको स्थापित करना आवश्यक था। दूसरा, इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण विषय आ जाता है जिसको एचआर बोलते हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज। ह्यूमन रिसोर्सेज के मामले पर थोड़ा सा हमें लग रहा है कि हम लोग परेशानी में हैं। ये बात बिल्कुल सही है कि 19 वर्षों के बाद एक मूलवासी सोच वाली सरकार को Jharkhand की जनता ने रांची में मुख्यमंत्री की गद्दी तक पहुंचाया, सरकार बनाने की बागडोर सौंपी। हम भी यह मानते थे कि Jharkhand की जिन क्षेत्रीय और जनजातीय भाषाओं की उपेक्षा लगातार चल रही है, जिसको विलुप्त होने से बचाना आज हमारे लिए कठिन हो गया है। वैसी परिस्थिति में क्षेत्रीय और जनजातीय भाषाओं में पाठ्यक्रम से लेकर शिक्षकों की बहाली कहीं न कहीं जड़ों से जुड़कर हमें विकास का के पैमाने पर चलने के लिए, ग्रोथ के लिए आवश्यक संसाधन मुहैया कराती। लेकिन आपने देखा होगा कि पिछली हमारी जो नियोजन नीति थी, जिसको ऑनरेबल हाई कोर्ट ने असंवैधानिक करार दिया, उसको असंवैधानिक करार देने के पीछे ये बड़े तर्क थे कि कोर्ट ने सुओ मोटा संज्ञान नहीं लिया था, स्वतः संज्ञान नहीं लिया था। भारतीय जनता पार्टी के एक नेता हैं रमेश हांसदा जी, वो पिटिशनर बने और उसके बाद ये मसले आर्टिकल 14 को अट्रैक्ट करते हुए टर्न डाउन कर दिए गए। मैं कोर्ट के निर्णय के संबंध में तो कुछ बोलना नहीं चाहूँगा, लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि वह नीति Jharkhand के की जनजातीय और क्षेत्रीय भाषाओं को प्रमुखता देने की थी, चूँकि उसमें हम लोगों ने हिंदी अंग्रेजी को क्वालिफाइंग सब्जेक्ट रखा था, मेरिट आना था क्षेत्रीय और जनजातीय भाषाओं से, और जब क्षेत्रीय और जनजातीय भाषाओं में मेरिट आता तो जो बच्चे मेरे पास उस नौकरियों के लिए चल के आ रहे थे वो क्षेत्रीय और जनजातीय भाषाओं की पढ़ाई करके आते, और जैसे उनका पढ़ाई का रुझान क्षेत्रीय और जनजातीय भाषाओं पर जाता, हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स डेवलप होते उस बात की जिन चीज़ों के लिए Jharkhand की पहचान है। लेकिन हम लोग हताश नहीं हैं। हम लोग ईश्वर ने चाहा तो दो महीने के अंदर में नियुक्ति नियमावली बनाकर हम लोग विज्ञापन निकाल चुके होंगे, और यह पूरा प्रयास रहेगा कि ये मॉडल स्कूल ऑफ एक्सेलेंस जो 80 बन रहे हैं, इनमें एचआर के तौर पर कोई कमी नहीं हो, योग्य शिक्षक हों, और योग्य शिक्षकों के माध्यम से हम लोग बच्चों को स्तरीय शिक्षा प्रदान करना चाहेंगे। और ये शुरुआत है, ये पहला कदम उठा है। आप इतना यकीन जानें कि इस कदम के बाद अगले कई एक और कदम उठेंगे जो स्तरीय शिक्षा में Jharkhand को उस उच्च मानदंड पर ले जाएंगे जो कि भारत सरकार का औसत है कम से कम।
बात बात में आपने नियोजन नीति की बात की, तो नियोजन नीति को लेकर काफ़ी बातें हो भी रही हैं। लोगों का एक आम लोगों की अगर बात करें, हम लोग आम लोगों के बीच में रहते हैं, आप भी रहते हैं, तो एक बात उभर कर आती है कि इधर जितनी भी नीतियां सरकार ने बनाई स्थानीय लोगों को ध्यान में रखते हुए, चाहे वो नियोजन नीति हो या स्थानीयता की नीति हो, जो भी नीति हो, फुल प्रूफ नीति क्यों नहीं बन पा रही है कि वो आगे जाकर कहाँ अटक जा रही है, गिर जा रही है, समाप्त हो जा रही है?
आर्टिकल 14 राइट टू इक्वलिटी, समानता का अधिकार। मेरे पास अभी भी दस्तावेज होंगे 14-15 राज्यों के जो अपनी नियुक्ति नियमावली के लिए अपने राज्य के भौगोलिक क्षेत्र को ही प्राथमिकता देते हैं।
मैं बड़े अफसोस के साथ मुझको ये कहना पड़ रहा है कि जब article 14 right to equality Orissa में अट्रैक्ट नहीं होता है, आंध्र प्रदेश में नहीं होता है, यूपी में नहीं होता है, उत्तराखंड में नहीं होता है, लेकिन बड़ा दुर्भाग्य है कि Jharkhand में अट्रैक्ट होता है। यदि आप इसके परिप्रेक्ष्य को देखेंगे, आप इसके परिप्रेक्ष्य को देखेंगे तो मैं एक बड़ा ज्वलंत सवाल आपके माध्यम से यह कहना चाहता हूँ। हमारी नियोजन नीति को तो खारिज कर दिया गया। हमारी नियोजन नीति के खारिज हो जाने के बाद 50 फीसद जो सामान्य आरक्षण है, 10 परसेंट जो ईडब्ल्यूएस है, माने 60 फीसद। साठ फीसद तो Jharkhand के ही बच्चे आएँगे, ये तय है। लेकिन 40 फीसद में सामान्य वर्ग के हरियाणा के, पंजाब के, उत्तर प्रदेश के, बिहार के, बंगाल के, उड़ीसा के बच्चे भी आ जाएँगे। अब अगर राइट टू इक्वलिटी की हम बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि भारत का संविधान 1950 से पूर्व बसे हुए एससी एसटी को अपने राज्य में उन सुविधाओं को लेने का अधिकार देता है और ओबीसी के मामले में ये मसले 1978 पर आ जाते हैं। अब आप मुझको बताइए कि ये 50 फीसद और 10 ईडब्ल्यूएस को 60 फीसद लोगों को हम लोगों ने अपने राज्य में कन्फाइंड कर दिया, लेकिन सामान्य वर्ग के लिए के जो बच्चे थे उनके लिए हम लोगों ने 40 परसेंट के लिए पूरा जहाँ खोल दिया। हमारी मंशा क्या थी? हमारी मंशा ये थी कि Jharkhand के जो सामान्य वर्ग के मूलवासी बच्चे हैं उनको अखिल भारतीय स्तर पर कंपटीशन फेस ना करना पड़े, वो Jharkhand के सामान्य वर्ग के बच्चों के साथ कंपटीशन फेस करें। लेकिन इस नियोजन नीति के खारिज होने के बाद पिछली सरकार की 2016 से पूर्व की नियुक्तियों को अगर आप उठाकर देखेंगे तो आप देखेंगे कि अनारक्षित कोटे में पैंसठ प्रतिशत से ज़्यादा बाहर के लोग आ गए। तो ये नुकसान Jharkhand के बच्चों का है, ये नुकसान यहाँ के लोगों का है। और मैं मानता हूँ कि आज भारतीय जनता पार्टी का सामान्य वर्ग में जिस तरीके का पैठ है, जिस तरीके का जनसमर्थन है, सामान्य लोग इस बात को नहीं सोच रहे हैं। लेकिन मैं ये साथ में ये भी मानता हूँ कि वो जो बच्चे जब अखिल भारतीय स्तर पर कंपटीशन फेस करेंगे और वो देखेंगे कि उनकी बगल की सीट पर हरियाणा का कोई लड़का कंपीट करके नौकरी में चला जा रहा है और वो हाथ मलते घर चले जा रहे हैं, तब उन्हें भी लगेगा कि हेमंत सोरेन की सरकार की नीतियां जो थी उनके लिए थी।
यहीं पर तो फिर सवाल स्थानीयता की नीति का फिर आ ही जाता है कि स्थानीयता की नीति जो आप लोगों ने निर्धारित की, वर्ष 2001 में कार्मिक प्रशासनिक विभाग का जो पत्र आया, बिहार सरकार में जो बिहारी, बिहार जो शब्द है उसके स्थान पर Jharkhand जोड़कर उस नीति को हम लागू कर देंगे। उसी के बाद बाबूलाल मरांडी जी डोमिसाइल लेकर आए, हालांकि वो कोर्ट में जाकर खारिज हुआ। तो आप लोग ऐसी कोई नीति, अभी आपने जो नीति बनाई इसको नौवीं अनुसूची में भेजने के बजाय आप विधानसभा में भी पास करा सकते थे। हालांकि फिर आपका सब जवाब होगा कि फिर वो कोर्ट में जाकर गिर जाएगा मामला, लेकिन तब तक तो ये उसी के आधार पर सारा काम चलता तो रह सकता था।
नहीं, विगत सरकारों के निर्णयों को भी ऑनरेबल कोर्ट ने जिस तरीके से टर्न डाउन किया है, ये तमाम उदाहरण हमारे सामने थे। हम इस बात को जानते थे कि जैसे ही स्थानीय नीति में हम अपने लोगों को फ़ायदा दिलाने की कोशिश करेंगे तो एक लॉबी जो Jharkhand में बड़ी मजबूत बन के बैठी है, ये येन केन प्रक्रिया इस मामले को कोर्ट तक घसीट कर ले जाएगी और ऑनरेबल कोर्ट के फैसले के बाद वो तमाम नियुक्तियाँ रद्द हो जाएंगी। हम लोगों ने क्या किया? हम लोगों ने ये किया कि 1932 को आधार वर्ष माना, मंत्रिमंडल ने फैसले लिए हमारे कैबिनेट ने, और कैबिनेट के फैसले के बाद हम लेकर इसे विधानसभा में गए। विधानसभा में हम लोगों ने इसे बिल की शक्ल में पारित कराया और मजे की बात है, सर्वानुमति का बिल है ये। भारतीय जनता पार्टी परोक्ष रूप से जो हमले कर ले, लेकिन सदन में इस बिल को पारित कराने में उनकी भी सहमति रही। ये बिल ऑनरेबल गवर्नर को गया। ऑनरेबल गवर्नर से हम लोगों का एक शिष्टमंडल मिला। हमारे शिष्टमंडल के मिलने के बाद ऑनरेबल गवर्नर ने इसको केंद्र सरकार को प्रेषित कर दिया। आप जानते हैं कि नियोजन की नीति में, स्थानीयता की परिभाषा में बदलाव का अधिकार सिर्फ और सिर्फ भारत की संसद को है। और शेड्यूल नाइन ऐसे ही मामलों के लिए बनाया गया था कि जिसमें अगर वो कानूनन कानूनी दृष्टिकोण से बहुत समीचीन न भी हों, लेकिन जनभावनाएं उनके पक्ष में हो, तो नाइन शेड्यूल में गए हुए मामलों की न्यायिक समीक्षा नहीं हो सकती। वर्तमान में दो सौ चौरासी कानून नाइन शेड्यूल में हैं और हम केंद्र सरकार से भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से यह आग्रह करना चाहते थे कि चाहे वो सरना धर्म कोड हो, चाहे 1932 का खतियान हो, चाहे सत्ताईस फीसद आरक्षण हो, ये तमाम चीज़ें पार्लियामेंट पास करके नाइन शेड्यूल में डाल दे, जो न्यायिक समीक्षा से ये परे हो जाएं और वैसी स्थिति में इसका वास्तविक लाभ Jharkhand की जनता को मिल पाएगा।
नाइन्थ शेड्यूल में डालने की जो प्रक्रिया है वो कितनी पेचीदा है ये आपको भी पता होगा। तो आपको क्या लगता है कि ये सरकार उस दिशा में कोई सार्थक पहल करने जा रही है, केंद्र सरकार की अगर हम बात करें तो?
हाँ, देखिए, जनभावना, जनभावनाएं जो हैं सरकारों को झुकाती हैं, कानूनों को बदलाव कराती हैं। शाहबानों का एक मामला वैसा ही आपको याद होगा कि जनभावनाओं से कांग्रेस की सरकार को डर के निर्णय बदलना पड़ा था। तो जनभावनाएं बड़ी महत्वपूर्ण होती हैं और मैं मज़े की बात आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी के हमारे मित्र जो विधानसभा में और अन्य मंचों पर गला फाड़ फाड़ के चिल्ला रहे हैं कि नाइन शेड्यूल में क्यों भेजा, नाइन शेड्यूल में क्यों भेजा, मैं बता दूं कि 20 दिसंबर 2022 को कर्नाटक विधानसभा ने 50 से छप्पन फीसद आरक्षण करने का प्रस्ताव विधानसभा से पारित करा के नाइन शेड्यूल में भेजने की तैयारी की है।
जी।
तो मेरा ये कहना है कि आसन्न विधानसभा चुनाव जो मई में होने वाले हैं कर्नाटक में, वहाँ भारतीय जनता पार्टी के गले की हड्डी है।
अगर वो कर्नाटक के रिजर्वेशन हाइक के बिल को नाइन्थ शेड्यूल में ले जाने का प्रयास करेंगे तो Jharkhand की जनता उनसे जवाब मांगेगी।
चलिए, हमारी भी नज़र तब उस तरफ रहेगी, कर्नाटक की तरफ भी, Jharkhand से हटकर कर्नाटक की तरफ भी देखना पड़ेगा। एक आपकी बड़ी महत्वाकांक्षी योजना है जो आपने गिरिडीह को लेकर सोलर सिटी, गिरिडीह को सोलर सिटी बनाने को लेकर की है, उसका उद्घाटन भी हो गया है और सोलर सिटी बनाने की प्रक्रिया अभी चल भी रही है। हमारा एक सवाल आपसे है इसमें कि इसको लेकर जागरूकता का इतना अभाव क्यों है?
लेकिन लगातार मल्टीपल पॉइंट्स पर हम लोगों ने सेमिनार किए, लोगों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन पता नहीं भ्रांतियां लोगों के मन से निकलती नहीं हैं। फिलहाल मेरा सारा प्रयास इस बात का है कि एकाध मेगावाट का सिस्टम लोगों के घरों पर लग जाए। जब मासिक बिल में उनको रियायत मिलनी शुरू हो जाएगी तब ये माउथ टू माउथ पब्लिसिटी के मसले बनेंगे। और मुझको बड़ा भरोसा है कि आने वाले दो महीनों के अंदर में हम लोग एक आध हज़ार किलोवाट का सिस्टम यहाँ पर लगा चुके होंगे और जिन घरों में वो लगा होगा उसके मालिक जब दो महीनों के बाद अपने बिलों में कटौती की बात करेंगे तो जनता के बीच जागरूकता आएगी। ये बड़ी खुशी की बात इसमें है कि इसमें बहुत समयावधि का मामला नहीं है। भारत सरकार से भी हमें सत्रह मेगावाट की स्वीकृति मिल चुकी है रूफटॉप सोलर के लिए और राज्य सरकार ने तो अपने हिस्से का पैसा भी दे दिया है और एमएनआरई से जो हम लोगों की बात हुई है हमारे पदाधिकारियों की, वो पार्ट बाय पार्ट जेरेडा के जो एजेंसीज जो काम कर रही हैं उनको बिल डिसबर्स करने को तैयार हैं। तो सारी चीज़ें अपनी जगह बिल्कुल सही हैं, दुरुस्त हैं, बस खाली जागरूकता के अभाव में उस गति से योजनाएं नहीं चल रही हैं जिससे चलना नहीं चाहिए थी, लेकिन हमें लगता है कि ये गतिरोध भी एक आध दो महीने में दूर हो जाएगा।
थोड़ा चिकित्सा के क्षेत्र में आते हैं। चिकित्सा के क्षेत्र में आपने गिरिडीह सदर अस्पताल को लेकर भी काफ़ी प्रयास किए, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है, और भी प्रदेश भर में काम हुए, पर ऐसा नहीं लगता है कि जितनी भी योजनाएं लागू हुई कोरोना काल को लेकर या उसके बाद भी, तो उनमें से अधिकांश केंद्र प्रायोजित योजनाएं थीं। राज्यांश के रूप में आपने क्या किया?
देखिए, इस फेडरल सिस्टम में केंद्र और राज्य की अवधारणा अलग-अलग नहीं है। आज जिस भी योजना की हम बात करें, शत प्रतिशत योजना न तो केंद्र के पैसे से, न शत प्रतिशत योजनाएं बहुत कम ऐसी हैं जो कि राज्य के पैसे से, मोटे तौर पर फेडरल स्ट्रक्चर में दोनों ही मिलजुल कर चलते हैं। हमारी सबसे बड़ी उपलब्धि अगर आप कहेंगे तो हमारी सबसे बड़ी उपलब्धि इस बात की थी कि हम लोगों ने कोरोना के इस दौर में लोगों को भूखे नहीं मरने दिया, जब रोजी रोज़गार के अवसर समाप्त हो चुके थे। चाहे वो दीदी किचन हो, चाहे वो बाकी मसले हों, हम लोगों ने मरने नहीं दिया। और दूसरी बात अगर हम करें Jharkhand के योगदान की, तो मैं स्पष्ट रूप से ये कहना चाहता हूँ कि देश की सांसों को ज़िंदा रखने का काम जो Jharkhand और Jharkhand की औद्योगिक इकाइयों ने किया है, देश को ऋणी होना चाहिए Jharkhand का। ऑक्सीजन एक्सप्रेस यहीं से गई है, Jharkhand से। देश की सांसों में ऑक्सीजन डालने का काम Jharkhand ने किया है। और मैं ये बात स्पष्ट कहता हूँ कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में कोरोना के बाद भी सरकार ने बड़ी सक्रियता रखी, हम लोगों ने भी बड़ी सक्रियता रखी। हमने सदर अस्पताल में एक आईसीयू क्रिएट कराया सात बेड का, जो अभी भी चल रहा है। हमने अपनी निधि के अस्सी पचासी लाख रुपए देकर 400 के लगभग ऑक्सीजन बेड बनाए, जो अभी भी मौजूद हैं। भगवान न करे कोरोना की ये चौथी या तीसरी लहर आने की अगर बात भी होगी तो उस समय हमारे किए गए प्रयास जनता तक पहुंचेंगे, उसका फ़ायदा उन्हें मिलेगा।
आपके प्रयासों, आपके भावनाओं पर कोई सवाल नहीं है। आपने आईसीयू का ज़िक्र किया, सदर अस्पताल में आईसीयू आईसीयू लग है, तैयार है, आईसीयू बेड भी बने हुए हैं। वो चल कितना पा रहे हैं, कितना तरीके से चल पा रहे हैं, इसकी मॉनिटरिंग की क्या कोई व्यवस्था या कुछ आपने ऐसा कुछ डेवलप करके रखा
निश्चित रूप से आईसीयू सदर अस्पताल का बिल्कुल चल रहा है। आज वहाँ राइट now हमारे पास आईसीयू में कार्यरत सत्रह कर्मी हैं, जो तीनों शिफ्टों में आईसीयू को देखते हैं और चलाते हैं। आयुष्मान से हम लोग पेमेंट लेते हैं और हम लोगों ने नो प्रॉफिट नो लॉस की अवधारणा पर आईसीयू बेड के एक दिन के कॉस्ट को साढ़े पाँच हज़ार रुपया पर सीमित कराया है विथ ऑल फैसिलिटीज़। तो गरीबों का आईसीयू है, इसको ये आप शब्द दे सकते हैं। जो गरीब आदमी स्नेक बाइटिंग के लिए, ट्रॉमा के मामले में या वैसे मामले में जहां वो उनको सतत निगरानी की आवश्यकता है, उनको हम लोग आयुष्मान कार्ड के भरोसे भर्ती करते हैं। और मैं आपसे आग्रह करूंगा कि किसी दिन आप चले जाएं आईसीयू। सात बेड संचालित हैं और कितने हैं उनका रजिस्टर आप देख लें कि कितने मरीज भर्ती हो रहे हैं। बीच में तो लड़के हमें वहाँ से सूचना देते हैं कि बेड बढ़ाने की ज़रूरत है और बेड बढ़ाने की आवश्यकता पड़ रही है, इसलिए कि पेशेंट ज़्यादा आ जा रहे हैं। तो मेरा ये मानना है कि पब्लिक मनी को सरकारी सदर अस्पताल में लगाने का ये प्रयास Jharkhand में शायद इकलौता होगा। आप जानते हैं कि कोरोना के दरमियान हमने लोगों से चंदा मांगकर इस आईसीयू को बनाया था और पब्लिक मनी सरकार के संस्थान पर लगी है और उससे सबको लाभ मिल रहा है।
है? चिकित्सा के क्षेत्र में एक छोटा सा सवाल और है कि आपने भी ज़िक्र किया कि Jharkhand ने पूरे भारत को ऑक्सीजन सप्लाई किया। Jharkhand के लोग बिना ऑक्सीजन के नहीं रह पाए, Jharkhand में गांव-गांव तक ये सुविधा मिल पाए।
इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने से और उनको चलाने वाले भी चाहिए, डॉक्टर्स भी चाहिए। जो आपने एचआर की बात की शिक्षा के क्षेत्र में, वही चिकित्सा के क्षेत्र में भी आ जाता है। तो अच्छे डॉक्टर्स पीएचसी, सीएचसी पर दिखें, इसके लिए क्या कोई प्लानिंग है?
देखिए, आईपीएचएस का जो स्टैंडर्ड है भारतवर्ष का, उसमें निश्चित रूप से हम लोग बहुत पीछे हैं और पीछे रहने के कारण हैं, सरकारें पाँच वर्षों के लिए आती हैं, चली जाती हैं, बदल जाती हैं, लेकिन अगर आपको एक मेडिकल कॉलेज बनाकर वहाँ से डॉक्टर को पैदा करना है तो इसके लिए सतत दस वर्ष चाहिए आपको। बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण रहा है Jharkhand के लिए कि लॉन्ग टर्म प्लानिंग के नाम पर थोड़ा सा हम लोग पीछे रहे हैं, जो डॉक्टर्स के मामले में आज हमें परेशानी झेलनी पड़ रही है। लेकिन हम बड़े उम्मीद अफजा हैं इस बात के लिए कि आने वाले दिनों में इसमें बेहतर रहेगा। और रह गया सवाल कोरोना के दरमियान ऑक्सीजन की कमी से Jharkhand में वो त्राहिमाम नहीं मचा था जो यूपी में मचा था, लोग उस तरीके से नहीं मरे थे।
ये हम भी इसको एक्नॉलेज करते
हाँ, तो मेरा ये मानना है कि हम लोगों ने अपने सीमित संसाधनों में या झारखंडियों की जो अपनी इम्यूनिटी सिस्टम है वो कोरोना के उस कहर को नहीं आने दिया। फिर भी आने वाला समय में हर दिन विकास के क्षेत्र में, काम के क्षेत्र में बेहतर करने का समय होता है और कोई भी अंतिम बिंदु नहीं है और उसमें बेहतर करने की गुंजाइश है और हम लोग ज़रूर से करेंगे।
हैं। अब आखिर में साल का पहला दिन है और तीन साल आपकी सरकार के हो गए, तीन साल के लिए पूरा करने के लिए बधाई आपको। आने वाले वर्षों के लिए क्या प्लानिंग है, शॉर्ट में हमारे दर्शकों को बता पाएँ तो।
हमारा निश्चय पत्र हमारे आने वाले समय की योजनाओं का कार्यरूप का एक दस्तावेज है और मैं कहता हूं कि आप निश्चय पत्र को उठाकर पढ़ लें। साठ पैंसठ फीसद उन निश्चय पत्र में किए गए बातों को हम लोगों ने पूरा किया है और ये दो वर्ष जो बचे हैं, इन दो वर्षों में बाकी के उन बातों को भी पूरा करने का हमारा प्रयास रहेगा। और झारखंडियों ने जिस मूलवासी सोच के तहत इस सरकार को बनाया था, वो मूलवासी सरकार की सोच Jharkhand सरकार के कामकाज में परिलक्षित होगी और लोगों को ये लगेगा कि ये सरकार उनकी अपनी है।
चलिए इसी नोट पर आज के इस Interview की हम को हम समाप्त करते हैं। आपको, आपकी पूरी टीम को एक बार फिर से नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं।